हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल study all-rounder पर स्वागत है। दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ crpf constable recruitment 2023 के बारे में। ssc gd की नई vacancy है ssc gd 2023। इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं बात करूँ आपके जो 2022 की थी, जिसके अंदर साढ़े तीन से चार लाख बंदों को पास किया गया रिटन एग्जाम। तो जिन जिन भाइयों ने पेपर पास किया उनको बहुत बहुत बधाइयाँ, और जिन्होंने नहीं किया है वो उदास मत होइए क्योंकि इसकी नई vacancy जल्दी आने वाली है। तो इस vacancy के जो मार्क्स है वो आपको 27 अप्रैल को जारी कर दिए जाएंगे एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आप जाकर अपने मार्क्स देख सकते हैं। अब मैं बात करूं 2023 की एसएससी की नई vacancy के बारे में, तो सबसे पहले मैं इसकी बात करूं कि इसके अंदर पोस्टें कितने रहने वाले हैं पद। तो इसके अंदर कुल पदों की संख्या है एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस। हाँ, एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस पद रहने वाले हैं। काफ़ी बड़ी भर्ती रहने वाली है ये। और इसकी अगर मैं एज लिमिट की बात करूं तो 18 से 23 वर्ष रखी गई है। और बात करूं यदि योग्यता की तो 10वीं पास है। इस भर्ती के अंदर मेल और फीमेल दोनों के पोस्ट रखे गए हैं। मैं यदि मेल पोस्ट की बात करूं तो एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ बासठ पद रखे गए हैं और जो फीमेल के हैं वह चार हज़ार छः सौ सड़सठ पद। और यदि बात करूं फॉर्म फीस की तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये फीस रखी गई है। एससी, एसटी और फीमेल के लिए निःशुल्क रखा गया है। और मैं यदि बात करूं इसके सिलेक्शन प्रोसेस की तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद फिजिकल होने वाला है, फिजिकल के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर मेडिकल और उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी होगी, जिसके आधार पर चयन किया जाएगा। इसकी सूचना आ चुकी है, इसका फॉर्म डेट है जो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है और जैसे ही स्टार्ट होगा आपको बता दिया जाएगा। इसलिए प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको सूचना मिल जाएगी। धन्यवाद।